नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सभी स्कूलों में एक से पाँच तक की कक्षाएं पंद्रह जनवरी तक बंद। Jharkhand में बढ़ती ठंड को लेकर शिक्षा विभाग ने छोटे छोटे बच्चों को स्कूल जाने से राहत दी है। राज्य के सरकारी और निजी स्कूलों में केजी से पाँच तक की कक्षाएं चौदह जनवरी दो हज़ार तेईस तक बंद रहेंगी। इससे पहले ठंड के कारण सरकार ने सभी स्कूलों को आठ जनवरी दो हज़ार तेईस तक बंद रखने का निर्देश दिया था, लेकिन लगातार ठंड बढ़ने के कारण उस आदेश को आगे बढ़ाते हुए कक्षा एक से पाँच के छात्रों की कक्षाएँ पंद्रह जनवरी तक बंद रखने का निर्देश दिया है। बता दें कि वर्तमान में राज्य के सभी जिलों में पारा 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो गया है। Ranchi के कांके में पारा एक डिग्री तक पहुँच गया, वहीं मैक्लुस्कीगंज में ओस की बूंदें भी जमने लगी है। मौसम केंद्र Ranchi की माने तो राज्य के उत्तर पश्चिम भागों में कहीं कहीं शीतलहर चलने की संभावना जताई है। वहीं आगामी 15 जनवरी तक राज्य के सभी स्थानों में सुबह में कोहरे या धुंध के बाद आसमान मुख्यतः साफ रह सकता है। इसके कारण मौसम शुष्क रहेगा। बता दें, राज्य के सभी जिलों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है। राजधानी Ranchi का न्यूनतम तापमान भी लगातार तीसरे दिन 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा। वहीं कांके का पारा एक डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया। मैक्लुस्कीगंज में ठंड के कारण ओस की बूंदें जम गई है। लगातार बढ़ रहे ठंड को देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की अपील की है। धनबाद आईएसएम में अमेरिका से आया छात्र कोरोना पॉजिटिव। आईआईटी आईएसएम में विदेश से आया एक छात्र कोविड पॉजिटिव पाया गया। उसके सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाएगा। हालाँकि उसकी स्थिति ठीक है। उसके साथ आए छात्र का कोविड रिपोर्ट भी निगेटिव आया है। जिला सर्विलांस पदाधिकारी डॉक्टर राजकुमार सिंह ने रविवार को बताया है कि आईआईटी आईएसएम में एक छात्र जो शिकागो से आया था वह कोविड पॉजिटिव पाया गया। आगे की जांच के लिए उसके सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाएगा। जिला सर्विलांस पदाधिकारी ने बताया है कि संक्रमित छात्र एक जनवरी को शिकागो से नई दिल्ली एयरपोर्ट पर उतरा। वहां उसकी कोविड जांच नहीं हुई थी। चार जनवरी को वह एक अन्य छात्र के साथ राजधानी एक्सप्रेस से धनबाद पहुंचा और यहां से आईआईटी आईएसएम गया। Jharkhand में पचास हजार शिक्षकों और साठ हजार पारा शिक्षकों की होगी बहाली। Hemant सरकार के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि Jharkhand सरकार जो नियोजन नीति बनाई थी वह बिल्कुल सही थी, लेकिन उच्च न्यायालय ने उसे रद्द कर दिया। ऐसे में सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने और अन्य विकल्पों पर विचार कर रही है। उन्होंने कहा है कि राज्य में पचास हजार शिक्षकों व साठ हजार सहायक अध्यापकों की बहाली होगी। रविवार को उन्होंने नगलो आईओ रोड से खाकी खुर्द तक प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत बनने वाले रोड का भूमि पूजन किया। इसी दौरान वह लोगों को संबोधित कर रहे थे। मंत्री ने कहा है कि राज्य में लगभग पैंतीस हजार सरकारी स्कूल हैं, इनमें पचास हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। वहीं अस्सी विद्यालयों को पूरी तरह से सीबीएसई की तर्ज पर बनाया गया है। उनमें निजी स्कूलों से भी अच्छी व्यवस्था की जाएगी।
डिजिटल साक्षरता के लिए कोडरमा को मिला डिजिटल इंडिया अवार्ड। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार को नई दिल्ली में डीआईजीएस कंप्यूटर बेसिक प्रोग्राम के लिए कोडरमा को डिजिटल इंडिया प्रोग्राम की दिशा में बेहतर काम करने के लिए डिजिटल इंडिया पुरस्कार से सम्मानित किया है। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कोडरमा के उपायुक्त आदित्य रंजन को जमीनी स्तर पर डिजिटल साक्षरता में बेहतर कार्य के लिए गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया। कोडरमा Jharkhand का एकमात्र जिला है जिसे डिजिटल साक्षरता के लिए गोल्ड अवार्ड मिला है, जिसमें अपनी नियुक्ति के बाद सितंबर 2021 में डीसी आदित्य रंजन ने डीईजीएस बेसिक कंप्यूटर प्रशिक्षण केंद्र की शुरुआत की। यहाँ जिले के युवाओं को कंप्यूटर का निःशुल्क प्रशिक्षण दिया गया। खेल पदाधिकारियों को अन्य कार्यों से तत्काल मुक्त करने का निर्देश। Jharkhand के खेल सचिव ने सभी जिलों के डीसी को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने साफ साफ निर्देश दिया है कि जिला खेल पदाधिकारियों को खेल के अलावा अन्य दायित्वों से मुक्त किया जाए, ताकि उनका पूरा ध्यान खेल और खिलाड़ियों के विकास पर फोकस हो सके। Jharkhand में जिला खेल पदाधिकारियों को खेल के अलावा अन्य काम भी प्रभार में दिए जाते हैं। इस व्यवस्था को खत्म करने के लिए राज्य के पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग के सचिव मनोज कुमार ने सभी जिले के उपायुक्त को पत्र भेजा है, जिसमें यह निर्देश दिया गया है कि जिला खेल पदाधिकारी को खेल एवं पर्यटन के नोडल पदाधिकारी के अलावा अन्य सभी प्रकार के प्रभार एवं दायित्वों से अविलंब मुक्त कर दिया जाए। खादी सरस महोत्सव का समापन, राज्यपाल ने कहा बापू के सपनों को साकार करने में सहायक। Ranchi में राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का रविवार को समापन हो गया। समापन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने खादी के महत्व पर विस्तार से प्रकाश डाला और आयोजन की सराहना की। राजधानी के मोराबादी मैदान में 28 दिसंबर 2022 से 8 जनवरी 2023 तक आयोजित किए गए राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का रविवार को समापन हो गया। Jharkhand राज्य खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड और ग्रामीण विकास विभाग Jharkhand सरकार के संयुक्त प्रयास से आयोजित इस राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव के समापन महोत्सव में राज्यपाल रमेश बैस बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। खादी सरस मेला के समापन में शामिल हुई कल्पना सोरेन। खादी सरस मेला के समापन समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन शामिल हुई। इस दौरान उन्होंने स्टॉलों में घूम घूम कर खादी कपड़े के निर्माण की जानकारी ली। साथ ही स्टॉल लगाने वाली महिलाओं से मिलकर उनका हौसला भी बढ़ाया। बता दें, राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में खादी सरस मेला के समापन समारोह का आयोजन रविवार को किया गया। समापन समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन पहुंची थी। इस दौरान उन्होंने विभिन्न स्टॉलों में घूम घूम कर खादी से जुड़े उत्पादों की जानकारी ली। इस दौरान खादी विभाग के सीईओ रखाल चंद्र बेसरा ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन का स्वागत किया, साथ ही शॉल और बुके देकर उनका अभिनंदन किया।
16 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगी राज्य की एनएचएम अनुबंधित नर्सें। Jharkhand में 16 जनवरी को स्वास्थ्य विभाग में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अनुबंध पर सेवा दे रहे मेडिकल कर्मी आंदोलन करेंगे। इसके तहत वे 16 जनवरी को सीएम आवास का घेराव करेंगे। यही नहीं, इनका कहना है कि अगर उनकी मांगें पूरी नहीं हुई तो ये आमरण अनशन भी चलेगा। बता दें, Jharkhand में वर्षों से स्वास्थ्य विभाग में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम के तहत अनुबंध पर सेवा दे रही एएनएम, जीएनएम नर्सों, पारामेडिकल कर्मियों ने 16 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने की घोषणा की। इससे पहले अनुबंधित नर्सों, पारामेडिकल कर्मियों के शिष्टमंडल ने Ranchi की civil surgeon doctor Vinod Kumar और डीसी राहुल कुमार को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपकर अपनी मांग और आंदोलन की रूपरेखा से अवगत कराया। फर्जी सिम नेटवर्क को ब्रेक करने में जुटी साइबर टीम। साइबर क्राइम पर नकेल कसने के लिए पुलिस पूरी तरह तैयारी कर रही है। इसके लिए पुलिस की साइबर टीम फर्जी सिम नेटवर्क को ब्रेक करने में जुटी हुई है। सीआईडी ने सभी जिलों से रिपोर्ट भी मांगी है ताकि लगातार बढ़ रहे साइबर क्राइम पर नकेल लगाया जा सके और अपराधियों को गिरफ्तारी की जा सके। बता दें, साइबर अपराधियों के लिए सिम कार्ड किसी भी ठगी को अंजाम देने वाला सबसे बड़ा हथियार है। इसी के माध्यम से साइबर अपराधी बड़ी बड़ी ठगी को अंजाम देते हैं। नए साल में सीआईडी की साइबर टीम फर्जी सिम नेटवर्क के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की तैयारी में है ताकि उन पर नकेल किया जा सके। उपेक्षा पर सरकार के खिलाफ होगा आंदोलन। Jharkhand जनशक्ति मजदूर यूनियन Ranchi समेत राज्य के दिहाड़ी मजदूरों और किसानों की बदहाल होती स्थिति के विरोध में Jharkhand सरकार के खिलाफ आंदोलन करेगी। इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। संगठन की ओर से रविवार को रातू रोड के लाह कोठी स्थित एक होटल में आयोजित श्रमिक किसान महापंचायत में बुनियादी सुविधाओं से वंचित श्रमिकों और किसानों की परेशानियों पर चर्चा हुई। अध्यक्षता यूनियन के अध्यक्ष ललित नारायण ओझा ने की। उन्होंने कहा है कि मजदूर और छोटे किसानों के हित में राज्य सरकार कुछ नहीं कर रही है। किसानों के लिए पूर्व से चल रही योजनाओं को बंद कर दिया गया। इसको लेकर संगठन आवाज उठाने के साथ आंदोलन करेगी। पारसनाथ पर जैनियों का एकाधिकार गलत, आदिवासियों का है धार्मिक स्थल। नेपाल जैसे देश में तीन लाख आदिवासियों की आबादी है, जिन्हें वहां की सरकार ने अलग धर्म कोड दे रखा है, लेकिन भारत में बारह करोड़ से अधिक जनजातीय आबादी को अलग धर्म कोड नहीं मिल रहा। ये बातें नेपाल से आए पूर्व सांसद सूर्यदेव दास उरांव ने कही है। वे रविवार को हरमू मैदान में राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा द्वारा आयोजित सम्मेलन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि पारसनाथ पहाड़ी संथाली आदिवासियों का प्रमुख धार्मिक स्थल रहा है। वहां पर केवल जैन धर्म को एकाधिकार देना गलत है। राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा के राष्ट्रीय महासचिव प्रोफेसर प्रवीण उरांव बोले, आज हर किसी को अनुसूचित जनजाति वर्ग में शामिल होने की धुन सवार हो गई, जबकि कुर्मी एसटी में शामिल होने की पात्रता भी नहीं रखते हैं।
सतहत्तर प्रतिशत आरक्षण का दायरा बढ़ाने वाले विधेयक को लेकर राज्यपाल ने मांगी सलाह। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने Hemant सरकार द्वारा आरक्षण का दायरा बढ़ाने वाले विधेयक को लेकर अटार्नी जनरल से सलाह मांगी है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इसकी जानकारी सोशल मीडिया में दी। उन्होंने लिखा, Jharkhand विधानसभा द्वारा आरक्षण का कुल प्रतिशत 50 से 77 किए जाने का अनुमोदन किया गया, जिसे वहां के राज्यपाल द्वारा अटार्नी जनरल को उनके अभिमत के लिए भेजा गया है। बीते 11 नवंबर को Jharkhand विधानसभा से Jharkhand में सरकारी पदों और सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण विधेयक 2022 पारित हुआ था। इसमें S T, S C, E B C, O B C और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए सरकारी नौकरी में आरक्षण का कोटा वर्तमान पचास फीसदी से बढ़ाकर सतहत्तर फीसदी किया गया है। पारसनाथ को लेकर आदिवासियों ने जारी किया 10 जनवरी का पोस्टर। पारसनाथ पर किसका एकाधिकार रहेगा, जैन धर्मियों या आदिवासियों का? क्या सरकार कुछ ऐसा रास्ता निकाल पाएगी कि दोनों धर्मों के लोग उसे स्वीकार करें और शांति व्यवस्था कायम हो सके? Jharkhand बचाओ मोर्चा ने 10 जनवरी के कार्यक्रम को लेकर अपना पोस्टर जारी कर दिया है। पोस्टर में जहां एक ओर मरांग बुरु पूजा स्थल को दर्शाया गया, वहीं जैन धर्मावलंबियों को पारसनाथ पर अतिक्रमणकारी बताते हुए वहां से भगाने की चेतावनी दी है। पोस्टर के तेवर बता रहे हैं कि अब इस मामले में आदिवासी पीछे हटने वाले नहीं हैं। आंगनवाड़ी केंद्र 15 जनवरी तक रहेंगे बंद। कड़ाके की ठंड को देखते हुए तीन से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए रामगढ़ जिले के सभी आंगनवाड़ी केंद्र 15 जनवरी तक बंद रहेंगे। डीसी माधवी मिश्रा के निर्देशानुसार इस दौरान आंगनवाड़ी केंद्रों में पंजीकृत तीन से छः वर्ष तक के बच्चों को नियमित रूप से पूरक पोषाहार का वितरण सेविका और सहायिकाओं के द्वारा उनके घरों तक किया जाएगा। बता दें कि इस दौरान लाभार्थियों के लिए निर्धारित सभी क्रियाकलाप पूर्व की तरह ही आंगनवाड़ी केंद्रों में संचालित रहेंगी। आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका आंगनवाड़ी केंद्रों में उपस्थित रहकर अपने कार्यों का निर्वहन करेंगी। जेबीवीएनएल ने मुख्यालय स्तर पर की कंट्रोल रूम की स्थापना। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के निदेशक मनीष कुमार के नेतृत्व में मुख्यालय स्तर पर 10 सदस्यीय कंट्रोल रूम की स्थापना की गई, जो सोमवार से प्रभावी रूप से कार्य करने लगेंगी। यह 10 सदस्यीय कंट्रोल रूम वर्तमान में चल रही कॉल सेंटर के अतिरिक्त कार्य करेंगी। बता दें, वर्तमान में टोल फ्री नंबर एक नौ एक दो, इसके अलावा एक आठ डबल जीरो एक दो तीन आठ सात चार पाँच, इसके अलावा एक आठ डबल जीरो तीन चार पाँच छः पाँच सात जीरो पर दर्ज शिकायत के आधार पर समस्याओं का निवारण किया जा रहा है। कंट्रोल रूम के सदस्य उपभोक्ताओं को कॉल कर सरकार द्वारा दी जा रही सौ यूनिट मुफ्त बिजली, बिजली चोरी, बिजली की बचत आदि के प्रति जागरूक करने का कार्य करेंगी। इसके साथ ही वैसे उपभोक्ता जिनका विद्युत बिल का बकाया लंबित चल रहा है, उन्हें ससमय बिल भुगतान का आग्रह करेगी, क्योंकि अगर उपभोक्ता समय पर भुगतान नहीं करते हैं तो उनका विद्युत संबंध काटा जा सकता है।
रेबिका हत्याकांड के खिलाफ 12 जनवरी को सड़क पर उतरेंगी महिला मंडल। Jharkhand में साहिबगंज जिले की रेबिका पहाड़ी को न्याय देने के लिए महिला मंडल आगे आई हैं। 12 जनवरी को मंडरो प्रखंड से रैली निकालकर सार्वजनिक स्थानों पर हत्यारों को लटकाने की मांग की जाएगी। मिर्जा चौकी थाना में अखिल भारतीय विकास समिति के महिला मंडल अध्यक्ष ग्रेसी मलतो के साथ दानियाल मलतो ने आवेदन दिया है। महिला मंडल अध्यक्ष का कहना है कि सरकार से घटना को अंजाम देने वालों को कड़ा संदेश देने की मांग की है। दानियाल महतो ने बताया है कि बोरियो में हुए रेबिका पहाड़ी हत्याकांड के खिलाफ अखिल भारतीय विकास समिति मंडरो प्रखंड से बुधवाचक तक 12 जनवरी को रैली निकालेगी। धनबाद के पब्लिक स्कूलों में बीपीएल कोटे से शुरू होने वाली दाखिला प्रक्रिया शुरू। धनबाद जिले के पब्लिक स्कूलों में नए सत्र के लिए नर्सरी और एलकेजी की सामान्य सीटों पर बीपीएल कोटे में दाखिला की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। पब्लिक स्कूलों में 25 प्रतिशत सीटों पर बीपीएल परिवारों के बच्चों का दाखिला होना है। अभिभावकों ने अभी से ही दौड़ लगाना शुरू कर दिया है। आवेदन कब से मिलना शुरू होगा, इसकी तिथि 10 जनवरी के बाद प्रकाशित की जाएगी। बता दें, धनबाद जिले के तिरसठ पब्लिक स्कूलों में प्रारंभिक कक्षा में करीब 600 से भी अधिक सीटें हैं। जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय दाखिला की सूचना जारी करेगा। जिला शिक्षा अधीक्षक बी एन रजवार ने कहा है कि सभी स्कूलों में सीटों की संख्या मांगी गई थी। स्कूलों ने सीटों की संख्या भेज दी है। उन्होंने कहा है कि 10 जनवरी के बाद दाखिला की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। स्कूलों से ड्रॉप आउट लेने वाले बच्चों की जानकारी जुटाएगी Jharkhand सरकार। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिशु पंजी का अपडेशन होगा। इसके लिए 11 जनवरी से 18 जनवरी तक हाउस होल्ड सर्वे कराया जाएगा। हाउस होल्ड सर्वे में शिक्षक घर घर जाकर तीन से 18 वर्ष आयु वाले छात्र छात्राओं की रिपोर्ट लेंगे और उसकी आधार पर शिशु पंजी तैयार की जाएगी। शिशु पंजी ड्रॉप आउट, अनामांकित, नियमित और अनियमित बच्चों की जानकारी से अपडेट की जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने पूरी प्रक्रिया का शेड्यूल जारी कर दिया है। जेईपीसी के राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी डीईओ, डीएससी को इसके लिए निर्देश दे दिए हैं। स्वास्थ्य व्यवस्था पर नजर रखने के लिए Jharkhand में बनेगी निगरानी team. Singhbhum chamber of commerce and industries की ओर से आयोजित संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राज्य का विकास का कार्य रुकने वाला नहीं है। मुझे समस्या के अनुसार समाधान ढूंढने भी आता है। उन्होंने कहा है कि स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की निगरानी के लिए पूरे राज्य में निगरानी टीम बनेगी। वहीं उन्होंने कहा है कि कोविड से लड़ने के लिए Jharkhand सरकार तैयार है। उन्होंने कहा है कि उन्नीस हज़ार दो सौ साठ बेड सुरक्षित है।
Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को प्रतिदिन अंडा देने की मांग तेज। Jharkhand व देश के अन्य क्षेत्रों में सैकड़ों सचेत नागरिकों ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नाम एक पत्र लिखा है। इस पत्र में इन लोगों ने कहा है कि सरकार बार बार वादा करती है, फिर भी स्कूलों व आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को हर दिन भोजन में अंडे नहीं दिए जाते। सरकारी स्कूलों में आठवीं तक के बच्चों को अभी सप्ताह में सिर्फ दो दिन अंडा मिलते हैं। चिट्ठी लिखने वाले सचेत नागरिकों ने कहा है कि आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले बच्चों को एक दिन भी अंडा नसीब नहीं होता। Jharkhand सरकार ने कई बार वादा किया है, स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को खाने में हर दिन अंडा दिया जाएगा, लेकिन आज तक सरकार अपना वादा पूरा नहीं कर पाई। उसके वादे खोखले ही साबित हुए हैं। नौकरी नहीं तो राजनीति से संन्यास वाली हेमंत सोरेन की घोषणा। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर सीएम हेमंत सोरेन की जनता से किए गए उनके वादों की याद दिलाई है। बाबूलाल मरांडी ने 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले हेमंत सोरेन के किए गए उस ट्वीट को शेयर किया, जिसमें उन्होंने पाँच लाख नौकरी और बेरोजगारी भत्ता देने की बात कही थी। मरांडी ने कहा है कि न राज्य में पाँच लाख नौकरी मिली, न बेरोजगारों को भत्ता और न ही खुलेआम नौकरी नहीं देने से राजनीति से संन्यास लेने की घोषणा करने वाले सीएम का इस्तीफा आया। आखिर मुख्यमंत्री बिना नियोजन नीति के राज्य के युवाओं को कैसे नौकरी देंगे? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को लेकर अमित शाह के बयान पर झामुमो ने जताई आपत्ति। भारतीय जनता पार्टी के चाणक्य कहे जाने वाले और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सात जनवरी को Jharkhand दौरे पर थे। चाईबासा की सभा में अमित शाह के भाषण के एक अंश को Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और आदिवासियों का अपमान करार दिया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि अमित शाह ने चाईबासा की सभा में कहा है कि हमने और प्रधानमंत्री ने एक आदिवासी गरीब महिला को राष्ट्रपति के पद पर बैठाया। अमित शाह की यह उक्ति हम लोगों को आघात पहुंचाने वाली है, क्योंकि क्या इन महान लोकतंत्र में आदिवासी समुदाय में जन्म लेना अनुकंपा का विषय है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि राष्ट्रपति न सिर्फ देश की प्रमुख हैं, बल्कि वह सेना के भी सर्वोच्च कमांडेंट हैं। जमशेदपुर में dog show. Jamshedpur kennel club की ओर से लोयोला स्कूल ग्राउंड में आयोजित डॉग शो में कई नस्ल के डॉग दिखे। इस डॉग शो में जमशेदपुर के अलावा कोलकाता, भुवनेश्वर, दिल्ली एवं अन्य जगहों के प्रतिभागियों ने भाग लिया। अलग अलग ब्रीड के डॉगी की अलग अलग विशेषता, खान पान, रहन सहन है। किसी को चिकन, राइस, कच्चा पनीर तो किसी को ड्राई फ्रूट, सोयाबीन सप्लीमेंट पसंद है। जल्द निकलेगी नोटरी अधिवक्ता की भर्ती। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आवास पर आयोजित मुख्यमंत्री अधिवक्ता संवाद में कहा है कि मुख्यमंत्री अधिवक्ता संवाद कार्यक्रम का यह मंच मेरे लिए बिल्कुल नया और अलग मंच है। वैसे तो कई बार ऐसे मौके मिले जब केंद्र सरकार के कार्यक्रम एवं विभिन्न राज्यों के न्यायाधीशों के साथ बैठने और चर्चा करने का मौका मिला है। इन्हीं मौके पर मेरे मन में भी न्यायिक व्यवस्था के प्रति क्या अच्छा हो सकता है, इस पर काम करने को लेकर कुछ इच्छाएं जगी थी।
उन्होंने कहा है कि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विभिन्न राजनीति पायदानों को छूते हुए निकला हूँ। राज्य के मुखिया होने के नाते विभिन्न व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है। यह जिम्मेदारी तब तक चुनौतीपूर्ण बन जाती है जब तक आदिवासी, दलित, गरीब, किसान, मजदूर, जरूरतमंदों की सर्वांगीण विकास की बात आती है। आज हमारी सरकार से कहीं न कहीं राज्य के समस्त जन मानस को एक उम्मीद जगी है। इस क्रम में अधिवक्ताओं के हित में क्या बेहतर किया जा सकता है, इस हेतु मुख्यमंत्री अधिवक्ता संवाद कार्यक्रम का आयोजन हुआ है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.